प्रिदीब जी अब बार आपका स्वागत है नवाज शरीफ के बोल तो यूएन में सुन लिए गया लेकिन अब भारत को भी यूएन में बोलना है विदेश मंत्री शुष्मा सुराज क्या कहेंगी क्या जवाब देना चाहिए चर्चा करने के लिए दो खास में वाना मरजात लगातार जुड़े हुए हैं एक बार रुख करते हैं हम एक बार फिर से प्रदीब जोशी जी का प्रदीब जी अब हिंदुस्तान की बारी है अब विदेश मंत्री शुष्मा सुराज बोलेंगी किस तरह का जवाब देना चाहिए इस तरह का भाशन दिया गया है नवाज यून असेंबली में आए तो मुझे ये देखकर बड़ी खुशी हुई कि उन्होंने हरे रंग की टाइल पहन रखी थी और हरा रंग जो है वो शांती अमन का एक प्रतीख है मैं समझ रहा था कि वो ये लेकिन उन्होंने वहाँ पर आके अपने मुलक की असलियत बताई कि वो एक टेररिज्म प्रमोटिंग स्टेट है जबके हम अपने मुलक में हमारे भारत में हम हर एक धरम को अपने सीने से लगा के अपने दिल में बठा के रखते हैं आप को भी as Prime Minister of Pakistan as a dignitary you are invited to please come to Kashmir and talk peace इस इसलाम में कहां जहद लिखा है इसलाम आपको कहां आपको टेररिज्म सिखाता है इसलिए kindly kindly इसलाम का को पूरा पूरा आदर करिये और टेररिज्म को छोड़कर अमन की और आने की कोशिश करिये इससे बढ़िया कुछ भी नहीं हो सकता और एक दूसरा मुदा है आप बात करते हैं रिक चीज को UN में जाना चाहिए UN में जाना चाहिए एकसेप्ट एकसेप्ट फोर दा इंडस वाटर ट्रीटी नाइटीन सिक्स्टी UN UN में कोई भी और मुदा नहीं है सिर्फ आप अगर कश्मीर की बात करते हैं जो की हमारा इंटेग्रल पार्ट है आप आईए यूर इन्वाइटेड कम विल सिट डाउन एंड टॉक जाहिए सी बाते बार-बार शानती की बात की जाती है बख्षी साहब मैं ये सवाल आपसे भी करूंगा कि अब भारत की बारी है UN में विदेश मंत्री शुष्मा सुराज बोलेंगी किस तरह का उनका भाशार होना चाहिए किस तरह की भाशा का प्रयोक करना चाहिए क्या पाकिस्तान को सक्त लहजे में चेतावनी देनी चाहिए विदेश मंत्री को देखिए सक्त लहजे में चेतावनी तो देनी ही चाहिए इस पे दो राए नहीं है हाला कि डिप्लोमेटिक लेवल पे चेतावनी डिफरेंट बेस पे दी जाती है पर सबसे जादा ये क्लियर करना पड़ेगा कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर नहीं है ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एन कश्मीर है और ये इंडियन जम्मू एन कश्मीर ऑक्यूपाइड बाई पाकिस्तान है ये हमें क्लियर करना पड़ेगा और ये करना हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर लेके रहेंगे ये सुष्मा सुराज को क्लियर नी बताना पड़ेगा कि चाहे कुछ हो जाए हम उसको लेके रहेंगे वो हमारा सबसे पहला मुद्धा है और ये वारताला बातें ये सब आप करेंगे आप अपने को धीला दिखाइंगे और कमजोर मनाएंगे ये मत होने दीजे आप कहेंए आपको अपना कश्मीर चाहिए अपना जीन के चाहिए पाकिस्तान औॉक्डिपाइड जीन के आप लेके रहेंगे सबसे पहले ये बात और डूसरी बात یہ कि बिलकुल क्लियर कर दें कि अगर पकिस्तान न बेहें आटैक और वाइलेंस से काम लिया इन्फिलिट्रेशन टेर्र तो उसका सबसे उचे जवाब मिलिटेरिली दिया जाएगा मिलिटेरिली ही दिया जाएगा हाला कि हमारी जो टाइम अफ एक्टिविटी और प्लेस अफ एक्टिविटी हमारी चूजिंग में होगी वो दूसरी बात है पर हम उसको जरूर करेंगे और ये पाकिस्तान को पता होना चाहिए बिल्कुल जाई सी बात है जहलनी पड़ेगी और देश ऐसी ही तकलीफ में रहेगा कसमसाता रहेगा लेकिन पाकिस्तान यहाँ पर सुधरता दिखाई नहीं पड़ेगा इस पूरी चर्चा का समापता हम यहीं पर करते हैं प्रदीप जी आपका और प्रफलबक्षी जी आपका इस पूरी चर्चा में जोड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो यहाँ पर अब मौका आ चुका है कि पाकिस्तान को उसी की भाशा में जवाब दिया जाए क्योंकि पाकिस्तान कुछ भी समझने को तयार नहीं नवाश शरीव का जो भाशान यूएर में दिया गया उसके बाद यह बाद साफ हो चुके है कि पाकिस्तान अपने रवईये पर लगातार डटा रहेगा और इसे में अब 26 तारी को शुचमा सुराट किस तरह का जवाब देती है यह बाद बाद साफ हो चुके है